नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
मणिपुर में फंसे Jharkhand के 21 विद्यार्थियों की वापसी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की संवेदनशीलता, व्यक्तिगत प्रयास और त्वरित पहल से मणिपुर के हिंसाग्रस्त क्षेत्र में फंसे Jharkhand के इक्कीस छात्र छात्राओं की मंगलवार को सकुशल वापसी हुई है। इन सभी विद्यार्थियों को सुबह इम्फाल से पटना के लिए एयरलिफ्ट किया गया। बता दें, पटना से 18 छात्र छात्राओं को बस से Ranchi लाया गया, जबकि तीन विद्यार्थी पटना से अन्य जिलों में स्थित अपने घर के लिए रवाना हो गए। इन सभी विद्यार्थियों ने मणिपुर में जारी हिंसा के बीच सकुशल Jharkhand वापसी के लिए मुख्यमंत्री का आभार जताया है। बता दें, श्रम विभाग के राज्य प्रवासी नियंत्रण कक्ष को Jharkhand के वैसे चौंतीस छात्र छात्राओं की सूची प्राप्त हुई थी, जो मणिपुर हिंसा में फंसे हुए थे। इनमें से 22 विद्यार्थी Jharkhand स्थित अपने घर वापस आना चाहते थे। वहीं मणिपुर में राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान, केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय, राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय, आईआईटी मणिपुर और अन्य विश्वविद्यालयों में पढ़ रहे Ranchi, पश्चिमी सिंहभूम, पूर्वी सिंहभूम, बोकारो और धनबाद के इक्कीस विद्यार्थियों को वापस लाने के लिए राज्य प्रवासी नियंत्रण कक्ष ने पहल शुरू की है। मौसम विभाग के अनुसार Jharkhand के सभी जिलों में गर्मी का असर देखा जा रहा है। पिछले दिनों हुई बारिश के बाद जहां तापमान और हीट वेव से राहत मिली थी, वहीं एक बार फिर तीन से चार दिनों से गर्मी लोगों को सता रही है। इसी बीच राहत भरी खबर यह है कि 11 से 14 मई तक दोपहर या शाम के समय आसमान में आंशिक बादल छाए रह सकते हैं, जबकि 15 मई को राज्य में कहीं-कहीं गर्जन के साथ हल्की बारिश भी होने की संभावना है। मंगलवार को भी राजधानी Ranchi समेत सभी जिलों में गर्मी का असर ज़्यादा देखा गया। तापमान में बढ़ोतरी के साथ साथ मौसम शुष्क रहा। राज्य के कई जिलों में अधिकतम पारा 40 डिग्री पहुंच गया है। कई जिलों में तो यह 40 के पार भी पहुंच गया है। मौसम विज्ञान केंद्र Ranchi के पूर्वानुमान के अनुसार Jharkhand के 16 जिलों में पारा 40 के पार रहने की उम्मीद है। गढ़वा, पलामू, चतरा में अधिकतम तापमान 42 डिग्री सेल्सियस तक रहने की संभावना जताई गई है। शिक्षक बहाली शुरू होने से पहले अभ्यर्थियों का आंदोलन शुरू। Jharkhand में शिक्षक बहाली शुरू होने से पहले ही अभ्यर्थियों का आंदोलन शुरू हो गया है। अभ्यर्थी ऑनलाइन आंदोलन की तैयारी में है। बता दें, 9 मई से 11 मई तक सोशल मीडिया के जरिए खासकर ट्विटर पर यह आंदोलन चलाया जाएगा। दरअसल शिक्षक नियुक्ति से पहले Jharkhand में सहायक अध्यापक नियुक्ति विवादों में आता हुआ दिख रहा है। टेट पास अभ्यर्थी जहां उम्र सीमा में छूट की मांग कर रहे हैं, वहीं बिहार की तर्ज पर यहां की शिक्षक नियुक्ति में भी Jharkhand के ही मूलवासी छात्रों को स्थान देने की मांग कर रहे हैं। इसके अलावा राज्य सरकार के द्वारा Jharkhand के ctet पास अभ्यर्थियों को सहायक शिक्षक नियुक्ति में अब तक शामिल नहीं किए जाने का निर्णय नहीं लिए जाने से भी अभ्यर्थी नाराज हैं।
बोरियो विधायक लोबिन ने अपनी सरकार के विरोध में 30 जून को आंदोलन की दी चेतावनी। बोरियो विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने एक बार फिर अपनी ही सरकार के कामकाज पर सवाल उठाते हुए कड़ी चेतावनी दी है। विधायक ने कहा है कि यदि एसपीटी सीएनटी एक्ट और पेशा एक्ट को राज्य में जल्द प्रभावी नहीं बनाया गया तो जेएमएम को इसका खामियाजा भुगतना होगा। उन्होंने कहा है कि यदि सरकार इन मुद्दों पर जल्द फैसला नहीं लेती है तो 30 जून को भोगनीडीह में बड़ा राजनीतिक विस्फोट होगा। बता दें, बोरियो विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने कहा है कि यदि सरकार ने मांगों पर विचार नहीं किया तो 30 जून को क्रांति दिवस के अवसर पर सिद्धू कान्हू की जन्मस्थली भोगनीडीह में बड़ा राजनीतिक विस्फोट होगा, जिसका खामियाजा पार्टी को उठाना पड़ेगा। विधायक लोबिन हेम्ब्रम के इस बयान से साफ जाहिर होता है कि 30 जून को Jharkhand बचाओ मोर्चा के बैनर तले वे Jharkhand मुक्ति मोर्चा से अलग हो सकते हैं। 10 मई को नीतीश कुमार पहुंचेंगे Ranchi. बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार बुधवार को Ranchi पहुंच रहे हैं। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार नीतीश कुमार Cm Hemant सोरेन से मुलाकात करेंगे और 2024 की विपक्षी एकता को लेकर चर्चा करेंगे। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार 10 मई को Ranchi दौरे पर रहेंगे। उनके साथ पार्टी अध्यक्ष ललन सिंह भी होंगे। जानकारी के अनुसार नीतीश कुमार दोपहर बाद करीब चार बजे Ranchi पहुंचेंगे और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मुलाकात करेंगे। माना जा रहा है कि दोनों नेताओं के बीच 2024 की चुनावी तैयारी के साथ साथ विपक्ष को एकजुट करने की मुहिम को लेकर चर्चा होगी। बता दें, विपक्ष को 2024 के लिए एक मंच पर लाने की तैयारी में जुटे नीतीश कुमार कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और राहुल गांधी से मुलाकात कर चुके हैं, जबकि पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल से भी 2024 में विपक्ष को भाजपा के खिलाफ एकजुट करने के लिए मुलाकात कर चुके हैं। बजरंग बली को लेकर सियासत। बजरंग दल से अब बजरंग बली पर सियासत शुरू हो गई है। बजरंग दल पर प्रतिबंध लगाने की कांग्रेस का घोषणा पत्र की सियासी धमक कर्नाटक विधानसभा चुनाव से उठकर देश भर में फैलने लगी है। इसके विरोध में बजरंग दल ने मंगलवार को देश भर में हनुमान चालीसा पाठ कर कांग्रेस को सद्बुद्धि देने की प्रार्थना की है। बता दें, राजधानी Ranchi सहित राज्य के करीब पाँच हजार हनुमान मंदिर में विश्व हिंदू परिषद और बजरंग दल से जुड़े लोगों ने एक साथ हनुमान चालीसा का पाठ किया। Ranchi के चुटिया राम मंदिर में Jharkhand प्रदेश बजरंग दल के बैनर तले आयोजित कार्यक्रम में स्थानीय विधायक सीपी सिंह सहित बड़ी संख्या में लोगों ने हनुमान चालीसा का पाठ किया। कोयला तस्करी रोकने के लिए राज्य भर में उड़नदस्ता। Jharkhand में अवैध खनन और कोयला तस्करी को रोकने के लिए राज्य के सभी प्रमंडलों में उड़नदस्ता का गठन किया गया है। उड़नदस्ता अवैध खनन और कोयला तस्करी रोकने के लिए औचक निरीक्षण के साथ साथ छापेमारी भी करेगा। बता दें, Palamu IG Rajkumar Lakra, Bokaro DIG Patel Mayur Kanhaiya Lal, Hazaribagh DIG Narendra Singh, Chaibasa DIG Ajay Linda और dumka डीआईजी सुदर्शन मंडल के नेतृत्व में यह उड़नदस्ता गठित किया गया है। गौरतलब है कि Jharkhand सरकार के खान एवं भूतत्व विभाग ने Jharkhand पुलिस मुख्यालय से अवैध खनन की रोकथाम के लिए प्रमंडलीय स्तर पर उड़नदस्ता के साथ संबंधित क्षेत्रों में छापेमारी में समन्वय एवं सहयोग के लिए टीम की मांग की थी।
वैलिड ctet इन Jharkhand से Jharkhand में आंदोलन। वैलिड ctet इन Jharkhand के साथ Jharkhand ctet उत्तीर्ण अभ्यर्थी संघ ने अपने आंदोलन को शुरू किया है। ctet उत्तीर्ण छात्रों का कहना है कि इस नियुक्ति में सरकार बिहार की तरह नीति बनाए। बता दें, Jharkhand में शिक्षक नियुक्ति की प्रक्रिया अभी शुरू हुई नहीं है, लेकिन इससे पहले ही छात्रों का आंदोलन शुरू हो गया है। पूर्व घोषित कार्यक्रम के तहत मंगलवार से राज्य के ctet पास छात्रों के द्वारा शिक्षक नियुक्ति में Jharkhand ctet पास अभ्यर्थियों को भी मौका देने की मांग को लेकर वैलिड ctet इन Jharkhand से ट्विटर अभियान शुरू किया गया। बता दें, Jharkhand में शिक्षक नियुक्ति की प्रक्रिया अभी शुरू नहीं हुई है, लेकिन इससे पहले आंदोलन शुरू हो गया है। गढ़वा से आईडी समेत विस्फोटक सामग्री जब्त। Jharkhand में नक्सलियों के हर मंसूबों पर पानी फेरने के अभियान में मंगलवार को गढ़वा पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। गढ़वा पुलिस व सीआरपीएफ एक सौ बहत्तर बटालियन के संयुक्त सर्च अभियान के दौरान पंडरिया थाना क्षेत्र के चेमो सेनिया गाँव से सटे कुदगरा पहाड़ से आईडी समेत विस्फोटक सामग्री को बरामद किया गया। इस दौरान पुलिस ने विस्फोटकों को वहीं नष्ट कर विस्फोटक बनाने वाली सामग्री को जब्त कर लिया है। इसमें पाँच किलो का सोलह सिलेंडर, अढ़ाई किलो का पाँच सिलेंडर, जंग लगी हैंड ड्रिल मशीन आदि। तेरह मई को राष्ट्रीय लोक अदालत। तेरह मई 2023 को आयोजित होने वाली राष्ट्रीय लोक अदालत के सफल संचालन को लेकर उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा की अध्यक्षता में बैठक आयोजित की गई। इसमें अधिक से अधिक लंबित केस के निपटारे को लेकर अधिकारियों को निर्देश दिए गए। बता दें, समाहरणालय ब्लॉक ए स्थित उपायुक्त सभागार में आयोजित बैठक में अपर समाहर्ता Ranchi, निदेशक डीआरडीए, परियोजना निदेशक आईटीडीए, एलआरडीसी, सहायक निदेशक सामाजिक सुरक्षा, डालसा प्रतिनिधि, विभिन्न अंचल अधिकारी एवं अन्य संबंधित पदाधिकारी उपस्थित थे। बता दें, Jharkhand में तेरह मई को विभिन्न अदालतों में राष्ट्रीय लोक अदालत आयोजित की जाएगी। इसकी सफलता को लेकर Ranchi के उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा ने बैठक की और अधिकारियों को अधिक से अधिक लंबित केस के निपटारे को लेकर निर्देश दिए हैं। Jharkhand के एक लाख से अधिक ग्रामीणों को जून तक पीएम आवास पूरा करने का लक्ष्य। Jharkhand में प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के तहत एक लाख नौ हजार पाँच सौ बयालीस आवास लंबित हैं। इन लंबित आवासों को जून 2023 तक पूरा कराने का लक्ष्य सरकार ने निर्धारित किया है। इसके लिए पंचायत ग्राम स्तर पर अभियान चलाने पर जोर दिया गया है। इस अभियान को प्रधानमंत्री आवास लाभुक दिवस के रूप में पूरे राज्य में एक साथ आयोजित किया जाएगा। बता दें, ग्रामीण विकास विभाग के सचिव चंद्रशेखर मंगलवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण की समीक्षा के दौरान अधिकारियों को कई दिशा निर्देश दिए हैं। समीक्षा बैठक के दौरान ग्रामीण विकास विभाग के सचिव चंद्रशेखर ने सभी जिले के उप विकास आयुक्त को इस अभियान की समीक्षा प्रति सप्ताह करने का निर्देश दिया है।
Jharkhand में गिरने लगा कोरोना का ग्राफ। Jharkhand में कोरोना के मामले एक बार फिर काबू में आ रहे हैं। 24 घंटे में राज्य में कोरोना के नए मामलों की संख्या में गिरावट देखी गई है। वहीं स्वस्थ होने वालों की संख्या नए मामलों से चार गुना है, जो बेहतर संकेत है। Jharkhand के स्वास्थ्य विभाग की ओर से शुक्रवार रात जारी आंकड़ों के मुताबिक 24 घंटे में राज्य में कोरोना के महज 10 नए कोरोना मामले की पुष्टि हुई। वहीं 24 घंटे के अंदर 40 लोग कोरोना से रिकवर भी हुए हैं, जिसके बाद अब राज्य में कोरोना के कुल 100 मामले ही एक्टिव बचे हैं। संक्रमितों को फ़िलहाल होम क्वारंटीन रहने की सलाह दी गई है। कांग्रेस के निरंजन सिन्हा समेत 250 कार्यकर्ता बीजेपी में। भाजपा प्रदेश कार्यालय में निरंजन सिन्हा के नेतृत्व में कांग्रेस जेएमएम के 250 के करीब कार्यकर्ताओं ने भाजपा पार्टी का दामन थामा है। बाबा धाम से आए पंडितों ने मंत्रोच्चारण के साथ कार्यक्रम की शुरुआत की। इस दौरान बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने निरंजन कुमार सिन्हा को भाजपा का पट्टा पहनाकर पार्टी में शामिल किया। इस दौरान निरंजन सिन्हा ने कहा कि 2014 चुनाव में मैं बीजेपी के साथ ही था, वह बीजेपी के साथ मेरी दूसरी पारी है। आज हनुमान जयंती का दिन है, ऐसे में यह दिन काफ़ी पवित्र और खास भी है। अब अगले लोकसभा चुनाव में फिर से कमल खिलाना चाहिए। वहीं Jharkhand की स्थिति किसी से छिपी नहीं है। विधानसभा चुनाव में भी जेएमएम और कांग्रेस को उखाड़ फेंकना है। द केरल स्टोरी पर होगी सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई। फ़िल्म द केरल स्टोरी को लेकर चल रहा विवाद मंगलवार को उच्चतम न्यायालय की दहलीज तक पहुँच गई। केरल उच्च न्यायालय द्वारा फ़िल्म की रिलीज़ पर रोक लगाने से इनकार करने के बाद सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल की गई है। शीर्ष अदालत इस पर 15 मई को सुनवाई करेगी। बता दें, वरिष्ठ अधिवक्ता कपिल सिब्बल ने मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ और न्यायमूर्ति पी एस नरसिम्हा की पीठ के समक्ष तत्कालीन सूचीबद्ध करने के लिए मामले का उल्लेख किया। बता दें, जब पीठ ने पूछा कि क्या हाई कोर्ट ने मामले में आदेश पारित किया है, तो सिब्बल ने कहा है कि उसने फ़िल्म की रिलीज़ पर रोक लगाने से मना कर दिया। तब पीठ ने कहा, हम इस पर सुनवाई करेंगे। सरकार अविलंब ट्रिपल टेस्ट कराकर निकाय चुनाव कराए सांसद। सांसद संजय सेठ ने अपने कार्यालय में मंगलवार को Ranchi नगर निगम के पार्षदों के साथ बैठक की। इसमें सभी पार्षदों ने नगर निगम चुनाव जल्द कराने का आग्रह किया। इस पर सांसद ने राज्य सरकार से मांग की है कि अविलंब ट्रिपल टेस्ट कराकर नगर निकाय का चुनाव सुनिश्चित कराए। सेठ ने कहा है कि उत्तर प्रदेश सरकार की तर्ज पर Jharkhand सरकार को भी गंभीर होना चाहिए। अगर चुनाव जल्द नहीं कराया गया तो धरना प्रदर्शन भी किया जाएगा। धन्यवाद।